आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा एक्सट्रैक्ट शेयर करने वाली हूँ जो आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन की प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है और आपके बालों का जो पिगमेंट है उसको रिस्टोर करने का काम करता है। देखिए, जब हमारे हेयर फॉलिकल में मेलानिन लॉस होने लगता है तो बाल समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं। और मेलानिन लॉस क्यों होता है, इसके पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं। जैसे कि अगर आप हेल्दी डाइट नहीं लेते तो उसका असर भी मेलानिन पे पड़ता है, क्योंकि हमारी जो हेल्दी डाइट है कुछ पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का काम करते हैं। अगर आप हेल्दी डाइट नहीं लेते तो फिर आपके मेलानिन रिड्यूस होने लगते हैं, मतलब मेलानिन का प्रोडक्शन डिक्रीज होता है और आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं। मेलानिन ही होते हैं जो हमारे बालों को काला बनाने का काम करते हैं। अब हेयर फॉलिकल में मेलानिन नहीं है तो बाल सफ़ेद हो जाएंगे समय से पहले ही। अगर आप बहुत सारे केमिकल्स का यूज़ करते हैं, केमिकल वाले शैम्पू, कंडीशनर, कलरिंग, डाई, तो आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो जाएंगे, क्योंकि ये जो केमिकल्स होते हैं ना, ये आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को डिक्रीज कर देते हैं। तीसरा रीजन होता है स्ट्रेस। अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो उसका असर भी मेलानिन पे पड़ता है, मेलानिन कम बनता है, बाल समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये एक्सट्रैक्ट शेयर करूंगी और इस एक्सट्रैक्ट को सिर्फ आपको अपनी स्कैल्प में लगाना होगा ताकि ये जो एक्सट्रैक्ट है ये आपके हेयर फॉलिकल के अंदर पेनिट्रेट कर जाए और मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करे। और यकीन करिए ये एक्सट्रैक्ट इतना पावरफुल है कि आपके बालों को काला बना देगा, Premature hair greying को भी ट्रीट कर देगा। अब जैसे कि मैंने बताया कि आपको अपनी डाइट का भी खास ख्याल रखना है। अगर न्यूट्रिएंट्स, विटामिन हमारे बालों को नहीं मिलेंगे तो बाल समय से पहले सफ़ेद हो जाएंगे। इसीलिए मैं आज आप लोगों के साथ एक बहुत ही न्यूट्रिशियस ड्रिंक शेयर करूंगी जो आपके बालों को वापस से काला बनाने में, आपके हेयर फॉलिकल में पिगमेंट को रिफिल करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। इस तरीके की बहुत सारी हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियोस मैं शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। तो अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है, यूजफुल लगती है तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। सबसे पहले मैं आप लोगों को इस एक्सट्रैक्ट को बनाने का तरीका बताने वाली हूँ।
मैं आप लोगों के साथ दो तरीके के स्कैल्प टॉनिक पहले शेयर करूंगी, उसके बाद ड्रिंक शेयर करूंगी, ठीक है। तो जो सबसे पहला स्कैल्प टॉनिक है, इसको बनाने के लिए आपको फ्रेश आंवला चाहिए। अगर आपको फ्रेश आंवला नहीं मिल पा रहा है तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करिए कि आंवला पाउडर लीजिए, उसको रात भर भिगोइए, फिर नेक्स्ट मॉर्निंग यूज़ करिएगा। तो अगर आप आंवला पाउडर का यूज़ करेंगे तो उसे रात भर भिगोना पड़ेगा। अगर आप फ्रेश आंवला का यूज़ कर रहे हैं तो आप तुरंत यूज़ कर सकते हैं। फ्रेश आंवला लीजिए, विंटर के सीजन में आपको फ्रेश आंवला हर जगह बहुत आसानी से मिल जाएगा। इसको अच्छे से ग्रेट कर लीजिए कद्दूकस पे। आपको पता है आंवला आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का काम करता है और जो बालों का पिगमेंट है उसको प्रिजर्व करता है, मतलब पिगमेंट लॉस को रोकता है। Premature hair greying के पीछे एक बहुत बड़ा रीजन होता है और वो होता है ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस का। जब हमारे हेयर फॉलिकल में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होता है तो Premature hair greying की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। और आपको पता है आंवला के अंदर एक तरीके का एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को ख़त्म करने का काम करता है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस खत्म हो गया तो Premature hair greying की जो प्रॉब्लम है वो भी खत्म हो जाती है।
इसके अंदर बहुत सारा विटामिन सी और बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं, विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो कि हमारे स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट करते हैं और हेयर ग्रोथ प्रमोट करते हैं। Anti bacterial, anti fungal property होती है, तो ये डैंड्रफ को भी खत्म करने का काम करता है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है चुकंदर यानी बीट रूट। आप देख रहे हैं चुकंदर के अंदर कितना सारा पिगमेंट है, मेरे हाथ में भी बहुत सारा कलर लग गया है। तो ये जो पिगमेंट है ना, ये हमारे हेयर फॉलिकल में रिफिल होने लगता है, जिसकी वजह से बाल वापस से काला होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन जैसे कि ये कोई डाई नहीं है तो आपको इन सारी चीज़ों को लगातार यूज़ करना होगा, तभी आपके बाल काले होंगे। और साथ ही साथ जो जो चीज़ें मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी ना, सब चीज़ों का कॉम्बिनेशन आपके बालों के लिए बहुत ही मैजिकल तरीके से काम करता है। आपके बालों को काला भी बनाता है, रिग्रो भी करता है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है रेड अनियन। ना आपको ब्राउन अनियन लेनी है, ना वाइट अनियन लेनी है, सिर्फ आपको रेड अनियन ही लेनी है। रेड अनियन आपके बालों को काला बनाने में मोस्ट पावरफुल होती है, बालों को रिग्रो करने में भी बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। आप देख सकते हैं जो रेड अनियन है इसके अंदर भी एक पिगमेंट है और ये भी जो पिगमेंट है ना, ये आपके हेयर फॉलिकल में रिफिल होता है और ये सारी चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन होता है वो आपके बालों में पिगमेंट को रिप्रोड्यूस करने में बहुत ज़्यादा पावरफुल है। लेकिन आपको कंटिन्यू यूज़ करना पड़ेगा। और यहाँ पे जिस तरीके से मैं इस स्कैल्प टॉनिक को बनाने वाली हूँ, अगर आप बनाते हैं तो अनियन की जो गंदी वाली स्मेल होती है वो नहीं आएगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक अनियन लेना है, उसको अच्छे से कद्दूकस पे ग्रेट कर लीजिए। रेड अनियन आपके बालों को रिग्रो करने में भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि इसके अंदर सल्फर होता है जो कि केराटिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करता है, जिसकी वजह से बाल हमारे मजबूत भी होते हैं और साथ ही साथ बाल रिग्रो करने का भी काम करते हैं। इन सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन हमारे हेयर फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करता है न्यू हेयर ग्रोथ के लिए, और जो हेयर फॉलिकल डेड हो गए हैं, स्लीपिंग मोड में चले गए हैं, उन्हें एक्टिवेट करने का काम करता है। और जब वो एक्टिवेट होते हैं तो नए नए बाल आना शुरू हो जाते हैं। अब यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि अनियन की स्मेल बिल्कुल भी ना आए तो आपको क्या करना है कि नींबू लेना है, नींबू का जो छिलका होता है उसे अच्छे से कद्दूकस कर लेना है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे बेसिकली नींबू का छिलका ही यूज़ करना है। आप इस तरीके से नींबू का जो छिलका है उसको ग्रेट कर लीजिए। इसके अंदर बहुत सारे इसेंशियल ऑयल्स होते हैं जो कि हमारे हेयर फॉलिकल को नरिश करने का काम करते हैं। इसके अंदर बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट है, विटामिन सी है, जो कि हमारे स्कैल्प में, हमारे हेयर फॉलिकल में होने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को ख़त्म करने का काम करता है। जब आप इसको यूज़ करेंगे तो अनियन की बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। और आपको पता है नींबू का जो छिलका होता है इसके अंदर ना कुछ एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि स्कैल्प को बहुत ही माइल्ड तरीके से एक्सफोलिएट करने का काम करते हैं। तो ये आपके स्कैल्प को हेल्दी बना देता है और जब आपकी स्कैल्प हेल्दी होती है तो बाल समय से पहले सफ़ेद भी नहीं होते और रिग्रो भी करते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्रेट कर लिया है आपने, तो इसमें और कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब क्या करना है आपको कि मसलिन क्लॉथ लेना है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से निचोड़ लेना है।
ताकि इन सारी चीज़ों का जो एक्सट्रैक्ट है वो हमें मिल जाए। और इसके एक्सट्रैक्ट में हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट सी चीज़ ऐड करनी है जो हमारे बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, और वो है कॉफ़ी। आपको एक दो चम्मच के बराबर कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल भी करना है। देखिए, बहुत सारे लोग सिर्फ कॉफ़ी पाउडर का यूज़ करके भी अपने बालों को कलर कर लेते हैं, लेकिन रेगुलरली करना होता है। तो अगर आप इन सारी चीज़ों के साथ कॉफ़ी पाउडर भी ऐड करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। कॉफ़ी पाउडर जब तक डिसॉल्व नहीं हो जाता तब तक आपको इसमें मिक्स करते रहना है। साथ ही साथ जो कॉफ़ी पाउडर है ना, ये हमारे हेयर फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करता है न्यू हेयर ग्रोथ के लिए और हमारे बालों को एक बहुत ही अच्छा सा कलर देने का भी काम करता है। अब इसे क्या करना है कि कॉटन की हेल्प से अपने पूरे स्कैल्प में लगा लेना है। स्कैल्प का एक एक पोर्शन अच्छे से कवर हो जाना चाहिए। ये जो स्कैल्प टॉनिक है ये आपके बालों को काला भी बनाता है, बालों को रिग्रो भी करता है। अगर आपके स्कैल्प में डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो डैंड्रफ को भी खत्म करने का काम करता है। इतने सारे फायदे मिलेंगे आपको सिर्फ इस स्कैल्प टॉनिक का यूज़ करने से। तो अगर आप चाहते हैं ना कि आपके बालों की समस्याएं खत्म हो जाए, बाल बहुत अच्छे हो जाएं, तो आपको इसे हर हफ्ते करना होगा। हफ्ते में दो बार अगर आप कर पाएंगे तो बेहतर रिजल्ट मिलेंगे और जल्दी रिजल्ट मिलेगा। इसीलिए कंटिन्यू किसी भी चीज़ को अगर आप कंटिन्यू करेंगे तभी आपको रिजल्ट मिलेगा। आप मुझे देखते भी हैं, मैं जितनी भी वीडियो बनाती हूँ उसमें जो भी रेमेडीज़ आप लोगों को बना के दिखाती हूँ उसको लगा के भी दिखाती हूँ। तो आप इस बात से समझ सकते हैं कि मैं रेगुलरली अपने बालों में ये सारी चीज़ें अप्लाई करती हूँ हर हफ्ते, हफ्ते में दो तीन दिन एटलीस्ट। तो इससे क्या होता है ना कि मेरे बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं, मैं कंसिस्टेंट रहती हूँ और ये आप लोगों को वीडियो में भी दिखता है। तो इसकी वजह से क्या होता है ना कि बाल काले भी होते हैं मेरे और बाल रिग्रो भी कर रहे हैं। तो अगर आपको रिजल्ट चाहिए तो आपको कंसिस्टेंट रहना होगा, सिर्फ एक दो बार करने से नहीं होगा। अब देखिए, जो नेक्स्ट स्कैल्प टॉनिक है इसको बनाने के लिए आपको क्या करना है, स्टील का एक बर्तन लेना है, इसमें दो तीन चम्मच के बराबर कॉफ़ी पाउडर डाल देना है। आप किसी भी ब्रांड का कॉफ़ी पाउडर यूज़ कर सकते हैं, बस वो प्योर होना चाहिए। अब उसमें और कुछ मिक्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कॉफ़ी पाउडर भी है उसमें मिल्क पाउडर है उसको आप अपने बालों में लगा रहे हैं, प्योर कॉफ़ी पाउडर होना चाहिए। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है चाय पत्ती। जो ब्लैक टी होती है, जो दूध वाली चाय बनाते वक्त हम लोग चाय पत्ती डालते हैं, वही वाली चाय पत्ती आपको यूज़ करनी है, दो तीन चम्मच के बराबर। देखिए, ये सारी चीज़ें, दोनों चीज़ें, चाय और कॉफ़ी, दोनों ही चीज़ें हमारे बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं और ये हमारे हेयर ग्रोथ को भी प्रमोट करती हैं। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है ग्रीन टी। ग्रीन टी के अंदर एक यूनिक तरीके का एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो कि हमारे हेयर फॉलिकल में होने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को ख़त्म करने का काम करता है और जो भी फ्री रेडिकल्स होते हैं उनको ख़त्म करता है और हमारे बालों को वापस से काला बनाने का काम करता है। हेयर ग्रोथ प्रमोट करने में ये तीनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। अब आपको इसमें पानी डालना है और पानी डालने के बाद हमें इसे गैस पे रखना है और गैस पे हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि जो क्वांटिटी अभी है वो रिड्यूस होके हाफ नहीं हो जाती। तो बेसिकली हमें ये बहुत कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में चाहिए, इसीलिए इसको रिड्यूस करके हाफ करना है। अभी आप देख सकते हैं इसको अच्छे से ठंडा भी कर लेना है, गरम गरम ही हमें ग्राइंड नहीं करना है, ग्राइंडर नहीं चलाना है हमें, ठीक है।
तो इसको ठंडा कर लीजिए। अभी देखिए ये ठंडा हो चुका है। अब मैं क्या करूंगी कि इन सारी चीज़ों को ग्राइंडर में डालूंगी और अच्छे से ग्राइंड करूंगी। अगर आप इसे बिना ग्राइंड किए हुए ही स्ट्रेन कर देंगे तो आपको आधा ही फायदा मिलेगा, आधी चीज़ें तो आपने फेंक दी, तो इसीलिए आपको इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। उसके बाद मसलिन क्लॉथ की हेल्प से स्ट्रेन कर लीजिए। मेरा मसलिन क्लॉथ आपने देखा कैसा हो गया है, मतलब कितना काला हो गया है। तो अगर आप इन सारी चीज़ों को अपने बालों में लगाएंगे ना तो आपके बाल भी काले हो जाएंगे। अब क्या करना है कि इसको अच्छे से पूरे स्कैल्प में लगा लीजिए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा एलोवेरा जेल भी ऐड कर सकते हैं अगर आपकी स्कैल्प थोड़ी सी ड्राई टाइप की है तो। अदरवाइज ऐसे ही पूरे स्कैल्प में लगाइए। इसको दो घंटे के लिए छोड़िए, उसके बाद नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लीजिए। शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है। अभी वीडियो स्किप मत करिएगा क्योंकि जो मेन चीज़ है, जो हमारा ड्रिंक है, वो शेयर करने वाली हूँ मैं।
अब मैं आप लोगों को ड्रिंक बनाने का तरीका बताऊंगी और ये जो ड्रिंक है इसको डेली कंज्यूम करिए अगर आप क्विक रिजल्ट चाहते हैं तो। ये जो ड्रिंक है ना, ये आपके हेयर लॉस स्टॉप करने में, बालों को रिग्रो करने में, बालों को मजबूत बनाने में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है।
देखिए, बालों को काला बनाने के लिए आपको कुछ इसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स चाहिए होते हैं, जैसे कि calcium, copper, iron, protein, vitamin B five, B six, B nine, B twelve, vitamin D, zinc और फैटी एसिड। तो मैं ऐसी चीज़ों का यूज़ करूंगी जिनके अंदर ये सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो आपके बालों में पिगमेंट को प्रिजर्व करते हैं और मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करते हैं। सबसे पहले मैं लूंगी कैरेट। कैरेट के अंदर वो सारे इसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो बालों को काला बनाने के लिए ज़रूरी होते हैं और साथ ही साथ ये जो विटामिन्स और मिनरल्स हैं ये आपके बालों को ग्रो होने में भी हेल्प करते हैं। तो आपको कैरेट लेना है। दो लोगों के हिसाब से चार कैरेट मैंने लिया है। ये ड्रिंक मैं दो लोगों के लिए बना रही हूँ। अगर ये ड्रिंक आप सिर्फ अपने लिए बना रहे हैं तो इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी थोड़ी सी कम रखिएगा। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पे लिया है वो है आंवला। आंवला हमारे बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। एक्सटर्नली अप्लाई करेंगे तो भी बाल काले होंगे, अगर आप इनटेक करेंगे, इसको कंज्यूम करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, देखिए जो आंवला होता है इसको आयुर्वेदा में त्रिदोषिक रसायन बोला गया है। हमारे शरीर में तीन तरीके के दोष पाए जाते हैं, वात, पित्त, कफ। जब इन तीनों में बैलेंस गड़बड़ हो जाता है तो उसी को दोष बोलते हैं। तो इन तीनों चीज़ों में ना बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है हमारे हेल्थ के लिए, हमारे बालों के हेल्थ के लिए स्पेशली। और ये जो आंवला है ये हमारे शरीर के इन तीनों दोषों को बैलेंस करने का काम करता है। आपको क्या करना है कि आंवला ले लेना है और इसको अच्छे से चॉप कर लेना है। आपने आंवला के ऊपर देखा होगा धारी बनी होती है, उसी हिसाब से अगर आप कट करेंगे ना तो आंवला बहुत अच्छे से कट हो जाता है और बीज निकल जाता है। तो मैं इसी तरीके से आंवला को चॉप कर लूँगी। आंवला के अंदर बहुत सारा विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो कि हमें यंग रखने का भी काम करता है, जो हमारे सेल्स होती हैं उनको रीजनरेट करता है, तो बेसिकली हमें यंग बनाता है। अगर एक ग्लास आंवला का जूस डेली कंज्यूम करते हैं आप, या फिर जो ड्रिंक मैं शेयर कर रही हूँ इसको अगर आप डेली कंज्यूम करेंगे, आपके बाल काले भी होंगे और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग हो जाएगी, यूथफुल हो जाएगी। ठीक है, तो इस ड्रिंक को कंज्यूम करने के बहुत सारे फायदे मिलेंगे, बाल भी काले होंगे, स्किन भी ग्लोइंग होगी और आपकी हेल्थ भी बहुत अच्छी रहेगी। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है चुकंदर यानी बीट रूट। बीट रूट के अंदर बहुत सारा आयरन होता है और आयरन हमारे बालों को काला बनाने में बहुत ज़रूरी होता है।
फोलिक एसिड होता है, फोलिक एसिड भी हमारे बालों को काला बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इसेंशियल न्यूट्रिएंट है। मैंने यहाँ पे एक बीट रूट लिया है, इसको पहले मैंने अच्छे से धुल लिया है और इसका जो छिलका है उसको निकाल लिया है। अब इसको अच्छे से मैं चॉप कर लूँगी। देखिए जो चुकंदर है उसका टेस्ट मुझे पर्सनली बहुत अच्छा नहीं लगता, इसीलिए मैं इसको जब भी कंज्यूम करती हूँ अदर इंग्रेडिएंट के साथ कंबाइन करती हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे किया हुआ है। तो इससे इसका टेस्ट भी अच्छा लगता है और साथ ही साथ इसके हेल्थ बेनिफिट तो बहुत सारे हैं। अगर आपका हीमोग्लोबिन का लेवल कम हो गया है तो इसको आप रेगुलरली कंज्यूम करिए, दो हफ्ते के अंदर आपका हीमोग्लोबिन ठीक हो जाएगा। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है अनार, पॉमीग्रेनेट। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इस्तेमाल करिए, नहीं चाहते हैं तो इसको स्किप कर दीजिए, मत यूज़ करिए, ठीक है। लेकिन ये भी हमारे हीमोग्लोबिन के लेवल को इंक्रीज़ करने में, हमारे आयरन के लेवल को बैलेंस करने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। एनीमिया की प्रॉब्लम को ख़त्म करता है और जब आयरन की कमी होती है तो बाल झड़ते भी हैं और साथ ही साथ हमारे बाल सफ़ेद भी हो जाते हैं। तो अगर आप अनार ऐड करेंगे तो भी अच्छा है, अगर बिल्कुल नहीं कर सकते तो मत ऐड करिएगा, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑप्शनल है। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला, फिर मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया। ग्राइंड करने के बाद इसको मैंने स्ट्रेन भी किया, सच बता रही हूँ मैं, क्योंकि जो चुकंदर होता है ना इसके अंदर इतने सारे फाइबर होते हैं कि उसको कंज्यूम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए मैंने इसको अच्छे से स्ट्रेन भी कर लिया। स्ट्रेन करने के बाद ये जो ड्रिंक है तैयार हो गया है, इसको पी जाइए। अगर आप इसे डेली पी सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, डेली पीजिए। अगर आप इसको डेली नहीं पी सकते तो आपको क्या करना है कि हफ्ते में दो दिन पीना है। अब अगर आप किसी ऐसे सीजन में इसको बना रहे हैं जब आपको ये इंग्रेडिएंट फ्रेश फॉर्म में नहीं मिल पा रहा है, तब आपको क्या यूज़ करना है, क्या पीना है, कंज्यूम करना है, वो आगे मैं बताऊंगी, ध्यान से सुनिएगा। देखिए जब तक आप इस ड्रिंक को कंज्यूम कर सकते हैं इस ड्रिंक को कंज्यूम करिएगा। उसके बाद आपको त्रिफला पाउडर कंज्यूम करना है। त्रिफला पाउडर भी हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ ये हमारे शरीर के अंदर जो न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी है उसको इंक्रीज कर देता है। तो जब तक ये ड्रिंक पी सकते हैं पीजिए, उसके बाद त्रिफला पाउडर आपको कंज्यूम करना है, ठीक है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो यूजफुल लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और मेरी वीडियो को शेयर करिएगा, आप जहाँ जहाँ शेयर कर सकते हैं। और हाँ, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही अच्छा सा आयरन पाउडर शेयर किया है जो आपके शरीर के अंदर आयरन डिफिशियंसी को खत्म करता है, एनीमिया की प्रॉब्लम को खत्म करता है, और हेयर रिग्रोथ पाउडर भी शेयर किया है। यहाँ पे क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।